हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BullBear Stock पर।
लाइफ में आसानी से कुछ नहीं मिलता सिवाय अपनी फैमिली के सपोर्ट के। बाकी पैसा कमा के और सेविंग्स कर एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टमेंट करने के लिए काफ़ी हार्डवर्क लगता है। हम सभी साथ मिलकर चाहें तो इन्वेस्टमेंट को एक बड़े प्रॉफिट अमाउंट में कन्वर्ट कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आज के कंपनी शेयर की तरफ। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो फ्यूचर अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज शेयर 15.89 पर ट्रेड करता दिखा। बुक वैल्यू 17.2 है, जबकि स्टॉक फिलहाल 0.92 टाइम्स ट्रेड कर रहा है अपनी बुक वैल्यू से। ये प्रोस के अंडर ही आता है। देखो, इसमें कोई शक नहीं, एक साल पहले प्रोमोटर्स की सिर्फ 23.38% की होल्डिंग्स ही थी और स्टॉक उस टाइम पर अपने लोअर लेवल पर ट्रेड कर रहा था। नाइन के लेवल पर मैंने आपको बोला था ये प्रोमोटर की होल्डिंग एकदम से 74.05% हो जाना कॉन्फिडेंस और ट्रस्ट दोनों दिखाता है और प्रोमोटर शेयर प्लेजिंग भी नहीं है। दो महीने पहले मैंने आपको कहा था इस स्टॉक में हमें रिटर्न देखने को मिलने वाले हैं मार्च एंड क्वार्टर या कहें फाइनेंशियल रिजल्ट्स तो अभी डिस्क्लोज हुए नहीं, लेकिन एक्सपेक्टेशन काफ़ी हैं। आप ईयर टू ईयर की बात कर ले या फिर क्वार्टर टू क्वार्टर की, प्रॉफिट तो कंसिस्टेंट ही रहा है। शेयर परफॉर्मेंस की बात करें तो अभी करंट सिनेरियो को देखते हुए कुछ और अच्छे लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। अगर मेरा स्टॉक में इन्वेस्टमेंट होता तो मैं अपना टारगेट प्राइस 18 जरूर रखता और स्टॉप लॉस 13। मार्केट कैप सिर्फ 38 करोड़, तो आप समझ ही सकते हैं कि कंपनी अभी कितनी छोटी है। 52 वीक रेंज की बात करें तो स्टॉक अभी हाई पर ही ट्रेड करता दिखा है। जब आप बैलेंस शीट को देखेंगे तो बोरोइंग्स जीरो दिखाई देंगी। फ्री कैश फ्लो जरूर नेगेटिव 2.42 करोड़, एनुअल प्रॉफिट 2.17 करोड़ और दिसंबर एंड क्वार्टर में प्रॉफिट 2.86 करोड़ का था। ये कंपनी को हम पूरी तरह से डेट फ्री ही कंसिडर करेंगे। Return on capital employed, return on equity last three year से लो दिखाई दिए। कंपनी को सेल्स की तरफ भी फोकस करने की जरूरत है। बाकी एक बार आपका टारगेट अचीव हो जाए तो प्रॉफिट कमा किसी दूसरे अच्छे स्टॉक को भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि इन्वेस्टमेंट इसी हिसाब से होनी चाहिए जहां पोर्टफोलियो में प्रॉफिट तो दिखता ही रहे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.